Again a good day to all of you guys. आज जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा HUMANDIGNITY, मानवीय गरिमा, मानवीय गौरव, व्यक्तिगत गरिमा, व्यक्तिगत गौरव। तो इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर हम इस चीज़ को देखेंगे कि क्या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें वो बेसिस प्रोवाइड किया जिसके भी पे हम मानवीय गरिमा की बातें कर सके, डिमांड कर सके, मांग कर सके। तो इसे हम थोड़ा सा हिस्टोरिकली हमें कॉन्स्टिट्यूशन में किस तरह से इसका एवोल्यूशन हुआ उसको देखना होगा। तो हमारे पास article21 आता है। article21 एक ऐसा आर्टिकल है जिसका बहुत ज़्यादा इंटरप्रिटेशन हुआ है। article21 एक ऐसा आर्टिकल है जो बहुत सारी डायमेंशंस को कवर करता है। सिंपलेस्ट वे में यदि article21 को मैं बोलना चाहूँ तो ओरिजिनली जो इसका फॉर्म थी वो थी राइट टू लाइफ, आपको जीवन जीने का अधिकार है, ये article21 सिंपली आपको बोलता है। फिर 1978 में मेनका गांधी जी का एक केस रहा, उसके बाद इसमें एक वर्ड और ऐड किया गया, वो वर्ड ऐड किया गया right to life with dignity. केवल जीवन जीना ही नहीं, उसके साथ गौरव का सम्मिलित होना, व्यक्तिगत गौरव की उसके साथ इंश्योरिटी को सुनिश्चित करना, इंश्योर करना व्यक्तिगत गौरव को, इस चीज़ को भी वहाँ पे इंक्लूड किया गया। तो इसके लिए मैं आपको बता देना चाहूँगा कि हुआ क्या था। 1978 में मेनका गांधी जी को कहीं पे ट्रैवल करना था, तो उनका जो पासपोर्ट था उसको सीज कर लिया गया एक्चुअल में पासपोर्ट अथॉरिटी के द्वारा, तो वो ट्रैवल नहीं कर पाई। तो उस चीज़ को लेके वो कोर्ट में गई। फिर उन्होंने बोला कि ये पर्टिकुलर जो एक्ट रहा पासपोर्ट अथॉरिटी का, उनके आर्टिकल, उनके पर्टिकुलर पासपोर्ट को सीज करना, इसकी वजह से वो ट्रैवल नहीं कर पाई, उन्हें अनडिग्निफाइड भी फील हुआ और बहुत सारी जो उनकी फ्रीडम्स है article 14 19 जो उन्हें प्रोवाइड करती हैं उनका रिस्ट्रिक्शन हुआ। तो ये चीज़ सही नहीं थी। तो बाद में इसके ऊपर काफ़ी विचार किया गया, सेवन जज की बेंच बैठी गई एंड फाइनली ये डिसीजन लाया गया कि केवल मेयरली एक एग्जिस्टेंस होना लाइफ का, यही article21 नहीं होना चाहिए। article21 ज़्यादा हॉलिस्टिक होना चाहिए, ज़्यादा एरिया को कवर करना चाहिए, ज़्यादा डायमेंशंस को कवर करना चाहिए। और फिर बाद में जोड़ा गया केवल व्यक्तिगत, केवल जीवन जीना ही article21 सुनिश्चित नहीं करता है, ये साथ में सुनिश्चित करता है व्यक्तिगत गौरव को भी, HUMANDIGNITY को भी। अब इसी के रिगार्डिंग काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हम बात करने के लिए जाने वाले हैं इस लेक्चर में। <clears throat> आपने काफ़ी सुना होगा यूथेनेशिया के बारे में। यूथेनेशिया जो होता है अभी 2-3 साल पहले काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट में था और रहता भी है लाइमलाइट में। लाइक काफ़ी यूरोपियन कंट्रीज, अदर कंट्रीज में यूथेनेशिया काफ़ी जगह अलाउड है। इंडिया के अंदर यूथेनेशिया का स्टेटस क्या है यदि हम इसे देखना चाहें तो एक्चुअल में वह यूथेनेशिया वैसे हो, होता क्या है, एक्चुअल में ये विलफुल डेथ होती है। मतलब एक्चुअल में कोई किसी इंसान की पैथेटिक कंडीशन है, वल्नरेबल कंडीशन है, बहुत ही अच्छी सिचुएशन उनकी नहीं है और वो विलफुली मरना चाहते हैं, तो ये यूथेनेशिया होता है। अब यूथेनेशिया दो टाइप का होता है। जो यूथेनेशिया होता है वो दो टाइप का होता है, दो टाइप्स होते हैं यूथेनेशिया के। एक होता है एक्टिव यूथेनेशिया और दूसरा होता है पैसिव यूथेनेशिया। तो पैसिव और एक्टिव यूथेनेशिया से क्या मतलब है यहाँ पे और किस तरह से article21 से जुड़ा हुआ है, किस तरह से जब इसकी डिमांड आई तो एक्टिविस्ट ने बहुत ज़्यादा डिमांड की एक्चुअली में कि आप यूथेनेशिया जो है उसको इंडिया में एक लीगल बेसिस प्रोवाइड कीजिए, अलाउड कीजिए एक्चुअली में यूथेनेशिया को। और फिर सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन आया, फिर क्या इंटरप्रिटेशन आई, उन सब चीज़ों को हम देख लेते हैं एक्चुअली में भी यहाँ पे। तो हुआ क्या कि काफ़ी ज़्यादा इसका, इसके ऊपर प्रोटेस्ट हुए। होता क्या है कि कोई इंसान है जो बहुत ही वल्नरेबल कंडीशन के अंदर है, अनडिग्निफाइड कंडीशन के अंदर है, बड़ी पैथेटिक कंडीशन के अंदर है और उसका, उसको कुछ ऐसी बीमारी लगी हुई है कि वो बहुत ही ख़राब लाइफ एक जी रहा है या फिर मेयरली बस केवल लाइफ जी रहा है और बहुत पैथेटिक तरीके से जी रहा है, इस तरीके की कोई गंभीर बीमारी उसको लगी हुई है। तो जब जिन लोगों ने डिमांड की यूथनेशिया की, उन्होंने बोला कि यदि ऐसा हो रहा है तो क्या स्टेट इस चीज़ को इंश्योर कर पा रहा है कि उस इंसान की लाइफ डिग्निफाइड है? क्या स्टेट इस चीज़ को इंश्योर कर पा रहा है, सुनिश्चित कर पा रहा है कि वो इंसान जो है, क्योंकि article21 जिसमें right to life with dignity बोला गया है, ये फंडामेंटल राइट है और फंडामेंटल राइट को इंश्योर करना स्टेट की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। और क्या अब जो इंसान जी रहा है इस खराब कंडीशन के साथ, वो एक डिग्निफाइड लाइफ तो नहीं जी पा रहा है, तो यदि वो मरना चाहता है तो उसको आप अलाउ कीजिए, क्योंकि आप अपने रेस्पॉन्सिबिलिटी को नहीं निभा पा रहे हैं, आप जो article21 में आपने मेंशन किया है वो सुनिश्चित नहीं कर पा रहे हैं। तो इस तरीके का पॉइंट रखा गया उनके द्वारा। फिर बाद में फाइनली डिसीजन ये डिसाइड किया गया हमारे यहाँ पे कि हम यूथनेशिया को अलाउ करेंगे, बट वो होगा केवल एक्टिव नहीं पैसिव यूथनेशिया। तो एक्टिव और पैसिव यूथनेशिया क्या होता है, दोनों में क्या डिफरेंस होता है, उसकी हम बातें कर लेते हैं। तो मान लो कोई इंसान है, वो बहुत ही पैथेटिक कंडीशन में है, लाइफ सपोर्टिव सिस्टम पे वो इंसान है अभी, मान लो उसको हॉस्पिटल में लाइफ सपोर्टिव सिस्टम के ऊपर रखा हुआ है, तो ऐसे इंसान का लाइफ सपोर्टिव सिस्टम हटा लेना और उसको नेचुरल डेथ की तरफ जाने देना, this is actually a passive euthanasia, ठीक है। और एक्टिव यूथनेशिया की यदि हम बात करें तो एक्टिव यूथनेशिया का मतलब है आप बाहर से कुछ ऐसा एलिमेंट्स इंजेक्ट करेंगे, इंजेक्शन देंगे, मेनली जहर का इंजेक्शन, जिसके थ्रू वो उस इंसान की डेथ हो जाएगी, तो वो हो जाएगा आपका पैसिव, वो हो जाएगा आपका एक्टिव यूथनेशिया। तो हमारे यहाँ पे जो अभी प्रेजेंट सिचुएशन है, मैं दोबारा इसको बता देना चाहूँगा, जब कोई इंसान लाइफ सपोर्टिव सिस्टम के ऊपर है तो उस इंसान के सपोर्टिव सिस्टम को उसे हटा लेना, उसको मरने के लिए अलाउ होना, नेचुरल डेथ के लिए जाने देना, that is passive euthanasia. और किसी इंसान को बाहर से इंजेक्ट करते हुए और उसको मारना, that is active euthanasia. तो काफ़ी कंट्रीज में एक्टिव पैसिव दोनों यूथनेशिया जो है वो अलाउड है। हमारी कंडीशन जो है ऐसी है कंट्री की कि हमारे यहाँ पे पैसिव यूथनेशिया अलाउड है, मतलब लाइफ सपोर्टिव सिस्टम को हटा के उसको नेचुरल डेथ की तरफ जाने देना हमारी कंट्री के अंदर अलाउड है। बट एक्टिव यूथनेशिया मतलब बाहर से कुछ एलिमेंट डाल के, सब्सटेंस डाल के और उसको मरने के लिए अलाउ करना, that is not allowed in India. क्यों, उसके पीछे क्या रीजन रहा? तो बताते हैं कि हमारे यहाँ पे बहुत लेगेसी के इश्यूज होते हैं, विरासत लोगों को चाहिए होती है, तो काफ़ी बार वो इस वजह से गलत इंटेंशन के साथ जा सकते हैं और वो विरासत को प्राप्त करने के लिए, और ज़बरदस्ती किसी इंसान को बिना उसकी विल के कि वो जीना चाहता था फिर भी उसको मरने के लिए मतलब उसके अंदर उसको ले जा सकते हैं। तो इस वजह से इसको हमारे यहाँ पे लेगेसीज वगैरह के इश्यूज बहुत ज़्यादा होने की वजह से इसको अलाउ नहीं किया गया। तो ये इंडिया के अंदर एक्टिव और पैसिव यूथनेशिया की कंडीशन है एक्चुअली में। इसी से जुड़े हुए कुछ और चीज़ों को हम देख लेते हैं, लाइक संथारा, आपने सुना होगा संथार के बारे में, और लाइक संलेखना भी उसी को बोल देते हैं, संथारा या संलेखना बोल देते हैं। तो एक्चुअली में इसके बाद इसके ऊपर भी काफ़ी डिमांड उठी कि संथारा संलेखना जो होता है, इसमें होता क्या है, एक जैन रिचुअल है ये। इसके अंदर इंसान जो होता है धीरे धीरे अपने अन्न का त्याग करके, भोजन पानी का त्याग करके अपनी शरीर का त्याग कर देता है। तो इसमें काफ़ी तीन चार साल पहले राजस्थान हाई कोर्ट ने इसके ऊपर बैन लगाया था, चार पाँच साल हो गए।
और फिर बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इस बैन को हटा दिया। मतलब कि संलेखना की जो प्रैक्टिस है वो अलाउड नहीं है, राजस्थान हाई कोर्ट ने ऐसा बोला। फिर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि हमारा article21 और 26 बोलता है कि आपको अपनी जो भी आपकी आस्था है उसके हिसाब से चीज़ों को कैरी ऑन करने की पूरी परमिशन है, ठीक है। तो इस वजह से संलेखना अभी कंडीशन ये है कि अलाउड है। तो संलेखना का स्टेटस अभी कभी पूछा जाए कि धीरे धीरे खाने को छोड़ देते हुए जो एक जैनियों की रिचुअल होती है जिसमें कि वो अपने शरीर का त्याग कर देते हैं इस तरीके से, क्या वो इंडिया में वैलिड अलाउड है? तो वो इंडिया में अलाउड है। आपको अभी प्रेजेंट सिचुएशन इसका ध्यान रखना है। ये सब चीज़ें मैं क्यों साथ में कनेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि इसके बाद में जो नया चीज़ चीज़ जिस पे आने वाला हूँ वो है आईपीसी का सेक्शन 309 जो होता है सुसाइड का। तो एक्चुअली में सुसाइड जो है हमारे यहाँ पे क्रिमिनलाइज है, इसका एक ऑफेंस है एक्चुअली में, और इसके लिए आपको सजा होती है एक साल की, आप सुसाइड करने के लिए जाते हैं और बच जाते हैं तो। तो, तो आईपीसी 309 के अंदर एक्चुअली में इसका मेंशन है। और आईपीसी 306 बताती है अबेटमेंट टू सुसाइड, यदि आप किसी को उकसा रहे हो सुसाइड करने के लिए तो वो भी अपने आप में एक क्राइम है, ठीक है। तो ये IPC 306 and 309। अभी रिसेंटली थोड़े टाइम पहले मेंटल हेल्थ केयर बिल आया है, उसमें बोला गया है कि यदि कोई इंसान डिप्रेशन से, एक सीवियर डिप्रेशन से गुजर रहा है और वो ऐसे कुछ स्टेप स्टेप लेता है कि वो सुसाइड करने के लिए जाता है, तो उसको आप एक क्रिमिनलाइज ऑफेंस आईपीसी 309 के अंदर उसको सजा मत दीजिए, क्योंकि पहले ही वो बहुत ही एक ऐसी पैथेटिक सिचुएशन में है, माइंड में है, माइंड की सिचुएशन में है जिसमें कि उसका माइंड अच्छे से वर्क नहीं कर पा रहा है, वो सीवियर डिप्रेशन में है। लेकिन अभी काफ़ी एम्बिग्यूटी, काफ़ी ज़्यादा इसमें मतलब कि दोनों चीज़ों के अंदर एक मेंटल हेल्थ केयर बिल के थ्रू आप किस तरह से इंश्योर करोगे कि कौन इंसान सीवियर डिप्रेशन में है जो सुसाइड के लिए जा रहा है, उसको उसको बचाना है, ठीक है। और दूसरा आईपीसी 309, इनमें अभी थोड़ा सा काफ़ी ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर चीज़ें नहीं हो पा रही हैं, क्योंकि कितनी सीवियरिटी को डिप्रेशन को आप ऐसा डिप्रेशन मानेंगे कि उसके बिहाफ पे लिया गया कदम सुसाइड के लिए आप गलत नहीं मानेंगे। और इसके ऊपर अभी तक भी मतलब कि काफ़ी सुप्रीम कोर्ट ने भी अभी जो हमारे आर्टिकल 70, सुप्रीम कोर्ट ने भी हमारे एक्चुअल में जो लीगल एडवाइज़र होते हैं उनसे इसके बारे में पूछा है, तो वो अटॉर्नी जनरल से हमारे से जनरल इसके बारे में पूछा है। तो ये सब कुछ है स्टेटस आईपीसी का रहा, आईपीसी 309, आईपीसी 306। तो अटेम्प्ट टू मर्डर जो सॉरी सुसाइड के लिए जाना एक क्रिमिनल ऑफेंस है आईपीसी 309 के अंदर, लेकिन मेंटल हेल्थ का जो बिल पास हुआ उसमें बोला है कि कोई इंसान डिप्रेशन से जूझ रहा है और वो ऐसा करता है तो उसको आप फिर रिस्टोरेशन करवाइए, उसको काउंसलिंग दीजिए, उसको अच्छे से सलाह दीजिए, उसको बजाय उसको जेल में डालने के। <clears throat> अब यहाँ पे इस चीज़ को मैं क्यों कनेक्ट कर रहा हूँ हाँ, डिग्निटी के साथ, article21 के साथ, राइट टू लाइफ के साथ, क्योंकि सब चीज़ें कनेक्टेड है। राइट टू लाइफ, ठीक है, संलेखना आपका आया, राइट टू लाइफ, वो लोग अपने शरीर का त्याग करने के लिए जा रहे हैं तो अटैच हो जाता है उससे। यूथनेशिया की बात आती है तो उसमें भी वो अटैच हो जाती है, अटैच हो जाता है। जब यूथनेशिया की बात आती है तो भी वो अटैच हो जाता है। एंड अभी जो हम सुसाइड की बात कर रहे हैं या फिर सुसाइड की जो हम बात कर रहे हैं वो भी उससे अटैच हो जाता है। इस वजह से मैं इन सब चीज़ों को कनेक्ट करके देख रहा हूँ। तो काफ़ी जो आर्ग्यूमेंट्स दिए जाते हैं वो आर्ग्यूमेंट्स कैसे दिए जाते हैं कि जो लोग चाहते हैं कि सुसाइड जो होता है वो इंडिविजुअल डिसीजन है, वो मरना चाहते हैं, उनको यदि अपने शरीर का त्याग करना चाहते हैं तो करने दो आप, ठीक है। आप एक तरह से संलेखना को अलाउ कर रहे हो, जो रिचुअल प्रैक्टिस है सुसाइड को आप मना कर रहे हो। संलेखना भी तो एक तरीके से इंसान धीरे धीरे अपने भोजन का त्याग करके, काफ़ी लोग इस तरह से इसको कनेक्ट करते हैं, बट ये काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है दोनों चीज़ें। संलेखना एक ऐसा रिचुअल प्रोसेस होता है जिसमें इंसान काफ़ी धीरे स्लोली अपने फूड को त्याग करके और वो अपने शरीर का त्याग करने के लिए जाता है, और ये काफ़ी ज़्यादा एक स्पिरिचुअल चीज़ है और ये article21 26 में मेंशन है। वो पूरा जब उस प्रोसेस में जाता है तो काफ़ी टाइम लगता है, तो ऐसा नहीं होता है कि वो इम्पल्सिव होकर वो डिसीजन लेता है। हालांकि उसमें भी ये संभावनाएं बनी रहती हैं कि क्योंकि हमारे समाज के अंदर काफ़ी बार ऐसे ऐसे एलिमेंट्स भी होते हैं जो कि ठीक नहीं होते हैं, तो अपने माँ बाप को पुश करते हैं संलेखना के लिए, कर सकते हैं। ऐसी ऐसे काफ़ी बार एप्रीहेंशंस बताए जाते हैं कि किसी ने संलेखना ले लिया है, उसने संलेखना ले लिया है तो आपको भी लेना चाहिए, क्योंकि आप उस, उसको वो एक डिग्निटी से कनेक्ट करके और बोल के कि सब लोग ले रहे हैं तो आपको भी लेना चाहिए, और इस तरीके से लोगों को फोर्सफुली संलेखना की तरफ ले जाया जा सकता है। लेकिन फिर भी इतना फिजिबल नहीं है क्योंकि एक लॉन्ग प्रोसेस होता है, इंसान की एक्चुअल में खुद की विल नहीं है, तो दैट इज़ नॉट पॉसिबल। तो इस ग्राउंड के ऊपर हम इस चीज़ को बोल सकते हैं कि संलेखना जो होता है वो कोई इंपल्सिव डिसीजन नहीं है, काफ़ी वेल थॉटेड डिसीजन होता है, लॉन्ग प्रोसीजर होता है। यदि वो उनकी विल में नहीं होगा तो ऐसा संभव नहीं है कि वो इसको कर पा-, कर पाएंगे, तो इसको सुसाइड के साथ कनेक्ट करना काफ़ी, अ, सही नहीं रहेगा। तो इस वजह से संलेखना को अलाउ किया हुआ है। अब सुसाइड के लिए भी काफ़ी लोग, अ, कमेंट में काफ़ी लोग जो अपने, अ, तर्क देते हैं वो देते हैं कि हमारा शरीर है, हमारा, हम कुछ भी करें हमारे शरीर के साथ, मतलब कि स्टेट कौन होता है, गवर्नमेंट कौन होती है कि हमें रोके इस चीज़ को करने से। तो इसमें जो सिंपल दूसरे आर्ग्यूमेंट, काउंटर आर्ग्यूमेंट निकल के आते हैं, वो बोलते हैं कि जब आपका जन्म हुआ क्या आपका कंसेंट था, आपका जन्म एक नेचुरल प्रोसेस था, क्या आपसे कंसेंट लिया गया आपके जन्म के टाइम? नहीं लिया गया, वो एक नेचुरल प्रोसेस था, तो आपकी डेथ भी एक नेचुरल प्रोसेस होनी चाहिए। उसमें भी ऐसा नहीं है कि आपका कंसेंट होना चाहिए, that should also be a natural process, जब तक कि कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन ना हो जाए, लाइक यूथनेशिया वगैरह में, ठीक है। लेकिन that is काफ़ी यूरोपियन कंट्रीज में लेकिन ऐसे कंसेप्ट अभी निकल के आ रहे हैं, ऐसी मशीन भी बन रही है जिसमें विदाउट पेन जो डेथ की बातें चल रही हैं, अभी शायद अभी करंट अफेयर्स में भी था, स्पेन वगैरह कहीं पे एक ऐसी मशीन बनी है जिसमें आप चले जाओ और आप ऑटोमेटिकली मतलब कि आप विदाउट पेन आप मर जाओगे। तो ऐसे कंसेप्ट भी उभर के आ रहे हैं और इन फ्यूचर काफ़ी हो सकता है कि प्रोमिनेंट भी हो जाए। लेकिन गवर्नमेंट क्यों इन सब चीज़ों को रोकना चाहती है? क्योंकि इसकी वजह से एक अनार्की आ सकती है सोसाइटी में, एक कैओस की सिचुएशन क्रिएट हो सकती है सोसाइटी के अंदर। तो क्योंकि फिर एक पूरा का पूरा मास उस तरफ मूवमेंट चालू कर सकता है उस चीज़ से इंस्पायर होकर, तो फिर समाज के लिए वो सही रहेगा, नहीं रहेगा, इसलिए गवर्नमेंट इसको रोकती है। अभी सुसाइड के बारे में जो मैं तर्क है उस पर वापस आता हूँ कि जब लोगों ने बोला, एक तर्क ये दिया, जो लोग सुसाइड का समर्थन करते हैं वो बोलते हैं कि आपका शरीर है, आप त्याग करने के लिए जा रहे हो, मेरा, मेरी, मेरी बॉडी है, मैं कुछ भी करूँ, ठीक है। स्टेट का जो आर्ग्यूमेंट रहता है या फिर दूसरा जो तर्क खेमा है उनका जो आर्ग्यूमेंट रहता है वो आर्ग्यूमेंट वेरी सिंपल, बहुत सिंपल होता है कि आपका जो कंसेंट लिया गया आपके बर्थ में, आपके मदर फादर ने आपको बर्थ दी, उसमें आपका कंसेंट था नहीं था, that was a natural process. तो जो आपका, आपकी डेथ होगी that should also be a natural process. आपकी डेथ भी एक नेचुरल प्रोसेस होनी चाहिए, उसमें भी आपका कंसेंट नहीं होना चाहिए। आप एक जो नेचुरल प्रोसेस के थ्रू डेथ होती है उसके लिए जानी चाहिए, आपको, आपको जाना चाहिए। तो इस तरीके से तर्क दिए जाते हैं कि that was also a natural process, आपका जन्म में आपका कोई कंसेंट नहीं था, ठीक है। कुछ लोग इसमें जो ज़्यादा मतलब कि आगे तर्क लेके जाते हैं बोलते हैं कि उस टाइम पे हमारे अंदर बुद्धि नहीं थी, हम सोचने समझने की क्षमता नहीं थी, तो हम वो या फिर हम, हम एग्जिस्टेंस में ही नहीं थे, तो हमारा जन्म जो है होता है वो हमारे कंसेंट से हुआ है नहीं हुआ है, तो फालतू का पॉइंट हो जाता है। तो वो अपने अपने सबके आर्ग्यूमेंट्स है, लेकिन सिंपल आर्ग्यूमेंट जो एक काउंटर आर्ग्यूमेंट होता है सोसाइटी के लिए वो यही निकल, ये निकल के आता है। देखो सोसाइटी में बैलेंस बना के रखना वो तो है ही, वो तो एम है ही गवर्नमेंट का, लेकिन जो आर्ग्यूमेंट काफ़ी निकल के आता है कि कंसेंट के टाइम पे आपका कंसेंट नहीं लिया गया जब आपकी, आपका बर्थ हुआ, आपकी जन्म हुआ, तो जब आपकी डेथ होगी तब भी आपका कंसेंट लिया जाए, ये जरूरी नहीं है। मतलब जब में आपका कंसेंट नहीं था तो डेथ में भी नेचुरली आपका कंसेंट नहीं होना चाहिए। This is the natural phenomena. और ये डेथ जो होती है, जैसे जन्म नेचुरल था वैसे होनी चाहिए। तो इस तरीके से ये सब चीज़ें article21 से कनेक्टेड थी, ठीक है, जहाँ पे हमने article21 में राइट टू लाइफ की बात की और राइट टू लाइफ के साथ डिग्निटी की बात की, मेनका गांधी की केस को हमने देखा। उसके बाद हमने यूथनेशिया का क्या स्टेटस है इंडिया के अंदर देखा कि पैसिव यूथनेशिया जो होता है वो इंडिया में अलाउड है, जिसमें लाइफ सपोर्टिव सिस्टम को आप हटा देते हो, रिमूव कर देते हो और नेचुरल डेथ के लिए इंसान को जाने देते हो। बट एक्टिव यूथनेशिया अलाउड नहीं है क्योंकि लेगेसी के इश्यूज हो सकते हैं और बहुत ज़्यादा, इस वजह से यहाँ पे अलाउड नहीं किया गया। फिर हमने संलेखना या संथारा जो होता है जैनियों की प्रथा है उसके बारे में देखा, वो किस तरह से ये सुसाइड से अलग है इसके बारे में भी हमने देखा। I P C 309, I P C 306 के बारे में हमने बात, बात की और किस तरीके के तर्क दिए जाते हैं उनके बारे में हमने बात की। तो ये article21 से अटैच इसलिए हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पे लाइफ की बात हो रही है। अभी मैं थोड़ा इसको और article21 को आगे इंटरप्रिटेशन क्या क्या इसकी ली गई, तो देखो article21 बोलता है right to life with dignity, ठीक है, और डिग्निटी को इंश्योर करना स्टेट की रेस्पॉन्सिबिलिटी है क्योंकि एक फंडामेंटल राइट है और फंडामेंटल राइट जो होते हैं वो स्टेट की रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उस चीज़ को सुनिश्चित करे। तो इसको लेके काफ़ी बार बहुत अलग अलग डिफरेंट इंटरप्रिटेशन होते हुए यदि किसी इंसान को बोलते हैं राइट टू डिग्निटी में क्या आता है, right to life with dignity में क्या आता है, डिग्निटी में आपकी सोशल सिक्योरिटी आ जाती है, डिग्निटी में आपको फूड मिले वो आ जाता है, डिग्निटी में आपको एक अच्छी हेल्थ केयर मिले वो आ जाता है, डिग्निटी में आप किस एनवायरनमेंट के अंदर रह रहे हैं वो एनवायरनमेंट अच्छा हो ये आ जाता है। तो इन सब चीज़ों को लेकर article21 को साइड करते हुए लगातार पील वगैरह जाती रहती है पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर कि इन्वायरमेंट कहीं का खराब है तो आप article21 के साथ जाते हैं कि यहाँ का इन्वायरमेंट अच्छा नहीं है, यहाँ के जो लोग जी रहे हैं वो लोग एक डिग्निफाइड लाइफ नहीं जी पा रहे हैं एनवायरनमेंट खराब होने की वजह से, हेल्थ सिस्टम अच्छा नहीं है, डिग्निफाइड लाइफ नहीं जी पा रहे हैं, तो मल्टीपल इंटरप्रिटेशन हो जाते हैं। और ये एक अच्छी चीज़ है एक्चुअली में कि इतना वाइड स्कोप प्रोवाइड किया गया, इतना वाइड स्कोप प्रोवाइड किया गया इस आर्टिकल को इवॉल्व करते हुए इतना ज़्यादा, और इसमें जुडिशरी का काफ़ी वाइटल रोल रहा। अदरवाइज 1978 से थोड़ा पीछे जाके हम यदि देखेंगे तो ये देखा जाता था कि इसमें केवल एक्चुअली में बहुत ज़्यादा article21 का इंटरप्रिटेशन नहीं हुआ था और केवल इसमें राइट टू लाइफ की बात की जाती थी, डिग्निटी विग्निटी का इतना स्कोप इसमें नहीं था। लेकिन धीरे धीरे जुडिशरी ने इसको इवॉल्व किया, इसको पूरा ऑर्गेनिक बनाया और लगातार कंटिन्यूसली इसको इवॉल्व किया जा रहा है। इसके अंदर बहुत सारे डायमेंशंस को लाया जा रहा है और मल्टीपल डायमेंशंस को इसके अंदर लाते हुए और उन सभी को इंश्योर करने का करने करे स्टेट, इसका थोड़ा स्टेट के ऊपर प्रेशर बनाया जा रहा है। तो अभी काफ़ी लोग इन्वायरमेंट के कंसर्न को लेकर, लाइक दिल्ली में कहीं पे पॉल्यूशन होता है तो उसको जाके सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में जाते हैं और बोलते हैं कि यहाँ पे इन्वायरमेंट बहुत ख़राब है, डिग्निटी लाइफ में कैसे हो सकती है, क्योंकि इतने ख़राब इन्वायरमेंट में यदि कोई इंसान जिएगा तो बीमार हो जाएगा, उसकी सिचुएशन वल्नरेबल हो जाएगी, पैथेटिक हो जाएगी, तो क्या वो एक डिग्निफाइड लाइफ जी पाएगा? वो डिग्निफाइड लाइफ नहीं जी पाएगा। तो आप कुछ कीजिए, इस पॉल्यूशन को कम कीजिए। सोशल सिक्योरिटीज़ को लेकर लोग चाहते हैं कि इस इंसान को फ्यूचर सिक्योर नहीं है, इसकी फैमिली सिक्योर नहीं है, हेल्थ नहीं है, तो क्या एक डिग्निफाइड लाइफ जी पाएगा? नहीं जी पाएगा। तो इस वजह से आप ये सब चीज़ों को अवेलेबल करवाइए, फैसिलिटीज प्रोवाइड कीजिए। और फंडामेंटल राइट क्योंकि स्टेट की रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जिम्मेदारी होती है, तो उसको इंश्योर करना। तो ये सब कुछ था एक्चुअली में आज का काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक, जिसमें हमने article21 को लेते हुए right to life, life with dignity, ठीक है, right to life with dignity की बात की, फिर मैं बता दूं यूथनेशिया की हमने बात की, तो यूथनेशिया में एक्टिव पैसिव की बात कर ली, संलेखना की बात कर ली हमने, उसके बाद हमने I P C 309 और 306 की बातें कर ली है। साथ ही सिंपल ऑफ टाइम कितना बड़ा स्कोप article21 का है और क्या-क्या डायमेंशन ये कवर, कवर कर रहा है, और भी बहुत सारे डायमेंशन है इसके अंदर, उन सब की हमने बात कर ली। तो इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ हम आगे भी मिलते रहेंगे। धन्यवाद, thank you.